हेलो दोस्तों, Upciss computer world में आप सभी लोगों का स्वागत है। जैसा कि मैं पहले दो वीडियो में आपको प्रोफेशनल रिज्यूम बनाना बता चुका हूँ और आज के इस वीडियो में भी आपको रिज्यूम बनाना बताया जाएगा। प्रोफेशनल रिज्यूम ही यह भी प्रोफेशनल रिज्यूम है। तो आपको तीन प्रकार के रिज्यूम बता दिए जाएंगे, तो जैसा रिज्यूम आप बनाना चाहेंगे वैसा आप बना सकते हैं। तो रिज्यूम बनाने में या वर्ड की कोई भी कंपोजिंग आपको करना हो तो सबसे पहले उसमें कुछ चीज़ों का आप ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है, जैसे कि फांट, फांट का साइज, फांट का स्टाइल, पेज व पेज की मार्जिन। तो हम कैसे ये सारी चीज़ें चेक करेंगे कि किस फांट, किस पे कौन सा फांट लगा है, किस पे कौन सा साइज लगा है। देखिएगा, आज ये रिज्यूम बनाना आप सीखेंगे। इसको हमने बना के पेज पे रेडी कर रखा है और इसी को आप स्टेप बाय स्टेप कैसे बना है वो हम बना के आपको पूरा रिज्यूम बताएंगे। अब देखिए ये रिज्यूम है, यहाँ पर हमने क्लिक किया तो रिज्यूम पर हमारा फॉन्ट साइज लगा है 22, यहाँ पर देख लीजिएगा 22 और फॉन्ट हमने एरियल लगा रखा है। यहाँ पे अंकिता यादव पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर 18 का फॉन्ट लगा है और फॉन्ट का फॉन्ट लगा है एरियल और साइज लगा है 18। यहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो देखेंगे ये छोटे-छोटे जो लिखे अक्षर, इसमें ट्वेल्व, ट्वेल्व का साइज लगा है और फॉन्ट एरियल। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो देखिएगा आप 14 का फॉन्ट लगा है और फॉन्ट हर जगह एरियल हमने लगाया है और आपका साइज अलग-अलग है। तो इसी प्रकार से पूरा रिज्यूम आप बनाएंगे और कैसे बनेगा वो एक-एक चीज़ हम आपको बता रहे हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आप फाइल में जाना और न्यू पेज ले लेना और ब्लैंक डॉक्यूमेंट ओपन कर लेना। इससे पहले जो आपका word processor MS Word है ये ओपन होना ज़रूरी है। तो सबसे पहले हमने न्यू पेज ले लिया है और न्यू पेज लेने के बाद हम पेज लेआउट पर जाएंगे, यहाँ पे साइज में जाएंगे और यहाँ पर ए फोर साइज का पेज ले लेंगे। ए फोर साइज पेज लेने के बाद हम मार्जिन में जाएंगे और यहाँ पर नैरो मार्जिन लगा लेंगे। इतना आप रेडी कर लेंगे, आपका पेज सेट हो चुका है। अब हम स्टेप बाय स्टेप आपको रिज्यूम बनाना बता रहे हैं। तो सबसे पहले होम पेज पे आप क्लिक कर लीजिएगा और यहाँ से जो अलाइनमेंट है वो सेंटर पे क्लिक कर लीजिएगा, जिससे कि पेज के सेंटर में हमारा कर्सर आ जाए। अब यहाँ पे हम लिखेंगे रिज्यूम।
रिज्यूम हमने लिखा, इसको सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे फॉन्ट एरियल लगाएंगे हम और फॉन्ट का साइज़ यहाँ पर हम 22 लगाएंगे और यहाँ से हम बोल्ड इसको कर देंगे। इतना काम आपको इसमें करना है। फिर इसके बाद एंटर करके नीचे आएंगे और लेफ्ट अलाइनमेंट लगाएंगे। लेफ्ट अलाइनमेंट लगाने के बाद यहाँ पर हम नेम लिखेंगे स्टूडेंट का या जिसका भी हो। नेम लिखने के बाद इसको सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ से एरियल पहले से फॉन्ट लगा है, फॉन्ट साइज इसका हम 18 यहाँ पर कर लेंगे। इसके बाद फिर हम नई लाइन से आएंगे, एंटर करेंगे और यहाँ पर लिखेंगे एड्रेस, इसको सेलेक्ट करेंगे और इसका फॉन्ट हम साइज रखेंगे 12 और यहाँ से देखो ये सेमी कॉलन बढ़ गया तो इसको थोड़ा आगे और बढ़ा लेंगे। फिर इसके बाद नई लाइन में आएंगे और बाकी डिटेल भरेंगे। देखिएगा ये डिटेल आपकी फिल हो चुकी है। अब हम क्या करेंगे, ये जो हाइपर लिंक लग गया है इस पर राइट क्लिक करके रिमूव हाइपर लिंक पे क्लिक कर देंगे तो हाइपर लिंक हट जाएगा। अब यहाँ पे हमें एक लाइन खींचना है तो यहाँ से हम इंसर्ट में जाएंगे और यहाँ शेप आकृति में जाके यहाँ से लाइन एक हम दे देंगे और लाइन का कलर जो भी रखना है तो सबसे पहले लाइन खींचेंगे। लाइन मोटी पतली जो करना है यहाँ से जाके इसको मोटा पतला कर लेंगे। लाइन का कलर जो भी रखना है वो कलर हम ले लेंगे यहाँ से। ये लाइन आपकी बन चुकी है। आगे देखिएगा कैरियर ऑब्जेक्ट, इसको सेलेक्ट करेंगे। इसका फॉन्ट का साइज हम 14 रखेंगे और बोल्ड रखेंगे और इस पर हमें बॉर्डर देना है तो इसको सेलेक्ट कर लेंगे और बॉर्डर में यहाँ आएंगे और आउटसाइड बॉर्डर लिखा है उस पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पे हमें बॉर्डर का कलर भरना है तो यहाँ से हम कलर भी लगा सकते हैं। फिर अगली लाइन में आएंगे और यहाँ पर हम आगे की डिटेल भरेंगे। देखिएगा ये डिटेल लिख गई है। इसका फॉन्ट का साइज़ जो हम रखेंगे इसको सेलेक्ट कर लेंगे और इसका फॉन्ट का साइज़ हम रखेंगे 12। एंटर करेंगे, नई लाइन आ जाएगी। इसके बाद हम आगे की हेडिंग डालेंगे एजुकेशन। एजुकेशन को सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से हम 14 का फॉन्ट ले लेंगे और इसको बोल्ड कर लेंगे। इस पर भी हम आउटसाइड बॉर्डर लगा देंगे और इसका कलर जो हमने ऑब्जेक्टिव में रखा था वही कलर इसमें रखेंगे। फिर यहाँ क्लिक करेंगे। अब एजुकेशन हमें देना है तो एजुकेशन के लिए दोस्तों टेबल बनाना पड़ेगा।
टेबल बनाने के लिए हमको इंसर्ट में जाएंगे, टेबल में जाएंगे और फोर कॉलम ले लेंगे, फाइव रो ले लेंगे। यहाँ पर हमारी टेबल क्रिएट हो चुकी है। फिर हम होम पर टेबल क्रिएट हो चुकी है। अब हम आगे की डिटेल इसमें जो है वो भरेंगे, जैसे कोर्स। दोस्तों आपकी डिटेल देखो टेबल में हमने फिल कर दिया है। अब हमें क्या करना है, ये डिटेल भरने के बाद यहाँ पर फॉन्ट देख लीजिएगा। यहाँ पर फॉन्ट आपका जो है ट्वेल्व लगना है, तो इस वाले कॉलम को पूरे सेलेक्ट कर लो और यहाँ से फॉन्ट का साइज़ जो है ट्वेल्व कर लो। इसके बाद लेआउट में जाएंगे और यहाँ पर ऑटो फिट में जाके full window auto fit window tick लगा लेंगे और यहाँ पर हम हाइट इसकी टेबल की थोड़ा बढ़ा लेंगे, थ्री कर लेंगे, पॉइंट थ्री। और यहाँ से हम इसको सेंटर में चाहें ला सकते हैं, राइट में चाहे ला सकते हैं, तो यहाँ पर हम सेंटर में, यहाँ पर लेफ्ट और सेंटर में लगा लेंगे। इतना काम करेंगे, ये आपकी टेबल सेट हो गई है। अब इसको हम टेबल की जो है कॉन्फ़िगरेशन सेट कर रहे हैं, तो क्या करेंगे, ईयर का कॉलम देखो ये छोटा कर दे हम, इसको सेट करना है क्योंकि ये डबल लाइनों में आ गए हैं, तो इनको डबल लाइन से हम सेट कर लेंगे तो ये सही हो जाएंगे। यहाँ देखो सही हो गया आपका, और इसको थोड़ा हम बढ़ा लेंगे। ये आपकी एजुकेशन की डिटेल फिल हो चुकी है। आगे देखिएगा, अब हम बुलेट एंड नंबरिंग लेते हैं कंट्रोल और शिफ्ट एल से। यहाँ पे हम लिखते हैं आगे की डिटेल, computer, इतना हमने लिखा। इसको सेलेक्ट करेंगे, इसका फॉन्ट हमें ट्वेल्व जो है वही रखना है और यहाँ से हम एरियल फॉन्ट ले लेंगे। फिर इसके बाद आगे की डिटेल हम भर रहे हैं। दोस्तों देखिएगा, आगे की डिटेल हमने भर दिया है। Computer proficiency, leadership experience, communication skills, organisation know how, people skill, collaboration, talent, problem solving abilities, English speaking, computer software knowledge. ये डिटेल हमने फिल कर दिया है। आगे देखिए हेडिंग कौन सी डालेंगे, अचीवमेंट। इसको सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से फोर्टीन का फॉन्ट देंगे, बोल्ड करेंगे और यहाँ से बॉर्डर सेट करके उसमें कलर फिल कर ले, फिल करेंगे। फिर नीचे क्लिक करेंगे, आगे इसको सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से इसका फॉन्ट सही करेंगे, एरियल और ट्वेल्व। आगे की डिटेल हम भर रहे हैं पूरी और इसमें बुलेट एंड नंबरिंग लगा के इसका अप फॉन्ट हम सही करेंगे और एरियल लगाएंगे।
एंटर करके इसका पॉइंट हटाएंगे, यहाँ से ये क्लियर हुआ। आगे के डिटेल भर रहे हैं हम। ये डिटेल आपके फिल फिल हो चुकी है। नेक्स्ट आगे जो है वो डिटेल अब क्या होगी, लैंग्वेजेज, इसको सेलेक्ट करेंगे, इसका फॉन्ट एरियल रहेगा, फॉन्ट साइज 14 रहेगा, बोल्ड करेंगे और यहाँ पर भी हम बॉर्डर और कलर दे देंगे। हिंदी एंड इंग्लिश डिटेल हम भर देंगे। इसको एंटर करके एक पॉइंट ऊपर का हटा देंगे, सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से फॉन्ट इसका और यहाँ से फॉन्ट का साइज सेट कर लेंगे। आगे देखिएगा पर्सनल डिटेल, इसको सेलेक्ट करेंगे पर्सनल डिटेल को, यहाँ से 14 का फॉन्ट लगा है, बोल्ड कर लेंगे, बॉर्डर और कलर दोनों सेट कर लेंगे। अब हमें पर्सनल डिटेल देना है। देखिएगा बुलेट एंड नंबरिंग लगा लिया, डेट ऑफ बर्थ, इसको सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से हम 12 का फॉन्ट लगाएंगे, एरियल लगाएंगे फॉन्ट और साइज लगाएंगे 12। आगे की डिटेल हम फिल कर रहे हैं। आगे देखिएगा डिक्लेरेशन, इसको सेलेक्ट करेंगे, फॉन्ट का साइज इसका लेंगे 14, बोल्ड करेंगे और यहाँ से बॉर्डर और कलर लगाएंगे। देखिएगा दोस्तों, जब हमने लिखा तो ये दूसरे पेज पर इतना मैटर आ चुका है। अब हम इसको एडजस्ट करेंगे, पहले ही पेज पर इस सारे मैटर को एडजस्ट करेंगे। तो इसको सेलेक्ट करिएगा और यहाँ से फॉन्ट हम 12 लगाएंगे और बोल्ड हटाएंगे। अब देखिएगा जहाँ जहाँ ज़्यादा स्पेस है वहाँ हम कम करेंगे। तो यहाँ से चेक करिएगा, देखो यहाँ पर एक लाइन ज़्यादा है, इसको हम कम कर रहे हैं। तो कम करने के लिए देखो यहाँ पर अगर जो हम लिखना शुरू करेंगे तो एक लाइन है, तो इसको हम हटा देंगे और इसको हम हटा के यहाँ से फॉन्ट इसका कम करते जा रहे हैं। देखो ऊपर से फॉन्ट कम कर दिया। यहाँ पर भी देखो फॉन्ट हम कम कर रहे हैं, हम थोड़ा एडजस्ट कर रहे हैं पूरे अक्षरों को। और यहाँ पर भी हम फॉन्ट कम कर रहे हैं, यहाँ पर भी कम करेंगे। जहाँ जहाँ हमने एंटर डबल लगा रखा है वो फॉन्ट हम पूरे लाइन से कम किए दे रहे हैं। यहाँ पर भी हम करें कम कर रहे हैं।
यहाँ पर भी कम किए दे रहे हैं। ये आपका देखिए डिक्लेरेशन जो है आ चुका है। अब यहाँ पर हम एक इमेज लगाएंगे और फ़ोटो यहाँ पर लगाएंगे, इतना बाकी रह चुका रह गया है। तो इंसर्ट में जाएंगे, पिक्चर में जाएंगे और यहाँ पे हमने फ़ोटो जो है वो रखे हैं कहीं अपने फोल्डर में। ये सिग्नेचर हमने ले लिया। अब सिग्नेचर पे आके क्लिक करेंगे और इसी कोष्ठक में क्लिक करके इन फ्रंट ऑफ लगाएंगे तो सिग्नेचर हमारा आ चुका होगा यहाँ। अब इसको धीरे धीरे हम नीचे लाएंगे और इसको छोटा कर लो और यहाँ पे रख दो। ये आपका सिग्नेचर फिल हो चुका है। अब आगे आपका फ़ोटो लाना है यहाँ पे, तो इंसर्ट में आइएगा और पिक्चर में क्लिक करो और फ़ोटो इसमें का एक ले लो। क्लिक करेंगे इसके ऊपर, इसको भी फ्रंट लगा लेंगे। ये फ़ोटो ऊपर आ चुका है, इसको यहाँ से हम शिफ्ट के साथ छोटा कर लेंगे। ये आपका फ़ोटो भी एडजस्ट हो जाएगा। इस पे हमें बॉर्डर अगर जो देना है तो यहाँ से इसमें फॉर्मेट में जाएंगे और लाइन का बॉर्डर अगर जो हमको देना है तो यहाँ से बॉर्डर हम दे देंगे। जो भी बॉर्डर लगाना हो लगा लो। देखिएगा दोस्तों, ये रिज्यूम हमारा रेडी हो चुका है यहाँ से। अब हमको क्या करना है, ये रिज्यूम आपको सेव करना है। तो फाइल में जाइएगा और सेव पे क्लिक कर लो और यहाँ पर हम अंकिता रिज्यूम के नाम से हम सेव कर रहे हैं। ये आपका रिज्यूम सेव हो चुका है। हम चाहते हैं कि इसी रिज्यूम की पीडीएफ बना लें, तो फाइल में जाना और सेव एज में जाना, ब्राउज में जाना और अंकिता रिज्यूम के नाम से एक पीडीएफ बनाए ले रहे हैं तो यहाँ पर क्लिक करना, सेव टाइप पर नीचे और पीडीएफ फाइल लिखी होगी उस पर क्लिक कर देना और ये सेव सेव कर लेना। डेस्कटॉप पे हम सेव कर रहे हैं इसको। यहाँ पे डेस्कटॉप पे जो हमारा फोल्डर है उसी में हम सेव किए दे रहे हैं, सेव। तो ये आपकी पीडीएफ फाइल बन चुकी है। देखना है आपको तो मिनिमाइज कीजिए पूरे रिज्यूम को इसमें और यहाँ पे फाइल जो है आपकी रंजीत के नाम से फाइल ये है, इसमें आपका पीडीएफ के नाम से एक आ गया होगा। ये आपका पीडीएफ जो है रिज्यूम की रेडी हो चुकी है। तो इस प्रकार से आपने रिज्यूम बनाना सीखा।
मैं आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thank you for watching.